राम राम सभी को, welcome back to the channel. उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो ये है ऑल न्यू टाटा की nexon. इसके वेरिएंट की बात करें तो ये Smart Plus वाला है, मैनुअल ट्रांसमिशन पेट्रोल के अंदर। इस वेरिएंट के अंदर आपको मिलते हैं थ्री डिफरेंट कलर के ऑप्शन। आज जो मेरे साथ है इसका वाइट कलर है। कार के साथ मिलती है आपको एक फ्लिप की, एक मिलती है आपको नॉर्मल की। फ्लिप की के अंदर मिलता है आपको लॉक और अनलॉक के लिए डायरेक्ट आप लाइट चालू कर सकते हैं कुछ इस टाइप से, इनकेस आपकी कार आपको पार्किंग के अंदर नहीं मिलती है तो। और इधर मिलता है टाटा का लोगो। बात करें फ्रंट लुक से तो सेंटर मिलता है आपको न्यू वाला टाटा का लोगो। यहाँ पे आपको इंडिकेटर और आपकी डीआरएल के लिए दोनों काम करने वाली है लाइट। नीचे मिलता है आपको हाई और लो बीम के लिए रिफ्लेक्टर बेस एलईडी सेटअप। यहाँ पे नंबर प्लेट के लिए प्लेसमेंट मिलती है। फ्रंट लुक कुछ ऐसा देखने मिलता है और कार का साइड लुक कुछ ऐसा देखने मिलता है। दो सौ आठ एम एम का यहाँ ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं, रियर के अंदर आपको ड्रम ब्रेक देखने मिलते हैं। इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 44 लीटर का पेट्रोल का टैंक देखने मिलता है। ओवरऑल साइड प्रोफाइल कुछ ऐसी देखने मिलती है। मैट फिनिश के अंदर आपको डोर हैंडल देखने मिलते हैं। इसके ओआरवीएम की बात करें तो टर्न इंडिकेटर लाइट यहाँ मिलती है, ये आपको पियानो ब्लैक के अंदर मिलते हैं। ये इलेक्ट्रिक आपको एडजस्ट मिलते हैं, फोल्ड के लिए आपको इस टाइप से मैनुअल करना पड़ेगा इनको। ओवरऑल बात करें फ्रंट टायर से तो यहाँ पे आपको मिलते हैं one ninety five sixty R sixteen, sixteen inch के आपको स्टील रिम देखने मिलते हैं कुछ इस डिज़ाइन के। अब चलते हैं उस साइड में। कार को मैं कर देता हूँ अनलॉक। इसके फ्रंट डोर की बात करें तो ये इतना वाइड ओपन हो जाता है और रियर डोर की बात करें ये आपका इतना वाइड ओपन हो जाता है। यहाँ चाइल्ड लॉक लगाने के लिए मिल जाता है आपको पीछे की साइड में और यहाँ पे ग्लॉस ब्लैक के अंदर आपको शार्कफिन एंटीना मिलता है। यहाँ पे फ्रंट में आपको स्पीकर रिप्लेसमेंट है, वन लीटर की बोतल के लिए स्पेस है, यहाँ पे अम्ब्रेला होल्डर के लिए स्पेस है। विंडोज़ कंट्रोल भी दिखा देता हूँ मैं आपको ऑपरेट करके एक बार। यहाँ पे आपको चाबी लगाने के लिए मिल जाता है। ये सारे मिलते हैं आपको नॉर्मल, कुछ इस टाइप से आपको इनको ऑपरेट करना पड़ेगा और अप करने के लिए कुछ इस टाइप से। बाकी पीछे वाले व्हील नॉर्मल मिलते हैं, पीछे वाले विंडो को लॉक कर सकते हैं। यहाँ पे स्पेस मिल जाता है, डोर हैंडल भी आपको मैट फिनिश मिलता है। इनकेस आफ्टर मार्केट चाहें तो यहाँ पे आप इसके अंदर ट्विटर भी प्लेसमेंट करवा सकते हैं या फिर कंपनी से करवा सकते हैं। यहाँ पे मिलता है आपको इलेक्ट्रिक एडजस्ट के लिए मिरर के कंट्रोल और इधर मिलता है आपको एक रिफ्लेक्टर बेस। यहाँ पे इनकेस आपकी कार का डोर ओपन है, पीछे वाले पैसेंजर है और कार को पता चल जाएगा उसकी लाइट से कि आपका डोर ओपन है, ये रिफ्लेक्टर चमकता है रात को। सीट की बात करें तो इस साइड वाले मिलती है आपको सिक्स वे एडजस्ट, को पैसेंजर वाली भी आपको सिक्स वे एडजस्ट मिलती है। सीट कुछ इस टाइप की देखने मिलती है ऑल ब्लैक फैब्रिक के साथ में। ये दोनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं और ये आपको मिलती है पीछे और आगे करने के लिए आपको रिक्लाइन के लिए मिल जाती है और एडजस्टेबल के लिए हेडरेस्ट मिल जाता है। यहाँ मिलता है आपको फ्यूल टैंक ओपन करने के लिए, हुड ओपन करने के लिए यहाँ मिलता है। यहाँ पे आपको छोटा सा इसके अंदर मिल जाता है सामान वामान रखने के लिए, कॉइन्स रखना चाहें तो वो रख सकते हैं, अपने हिसाब से आप सामान रख सकते हैं। यहाँ पे कार के कैबिन के अंदर बैठते हैं, फिर आगे बात करते हैं। तो कार का डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने मिलता है। इसके इंटीरियर कलर की बात करें तो यहाँ पे आपको ऑल ब्लैक देखने मिलता है, बट आपको रूफ का कलर मिलता है बीच के अंदर। यहाँ पे कैबिन के अंदर आपको लाइट मिल जाती है एलईडी, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट होता है। इसको ऑन करना चाहें, यहाँ पे डोर पे रखना चाहें या पर्टिकुलर ऑफ करना चाहें तो वो आप पे डिपेंड करता है। यहाँ पे मिलता है आपको वॉइस कमांड के लिए माइक। यहाँ पे आपको पैसेंजर एयरबैग को आप ऑन ऑफ कर लेते हैं, उसके लिए लाइट चालू हो जाती है। इसके आईआरएम की बात करें तो ये आपको मैनुअल एडजस्टेबल मिल जाता है और जो मैं हुक बता रहा था वो आपको यहाँ देखने के लिए मिलता है। ये खाली राइट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में ही देखने मिलता है।
ग्लव बॉक्स की बात करें तो उसके लिए बटन यहाँ पे है। सॉफ्ट टच में आपका ग्लव बॉक्स खुल जाता है, काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर आपको स्पेस मिल जाता है, तो ये अच्छी बात है। उधर भी आपको सेम देखने को मिलता है, वन लीटर की बोतल के लिए स्पेस है, अम्ब्रेला होल्डर के लिए, विंडोज़ के लिए कंट्रोल है। इस वेरिएंट के अंदर आपको सिक्स एयरबैग देखने मिल जाता है एज स्टैंडर्ड nexon के अंदर, तो ये आपके लिए और अच्छी बात है। एयरबैग का यहाँ लिखा हुआ मिल जाता है। इधर मिलता है आपको वेंटी मिरर और इधर मिलता है आपको टोल रिसीव के लिए और इस साइड मिल जाता है आपको ग्रैब हैंडल के लिए, तो ये अच्छी बात है इसके अंदर। यहाँ मिलता है आपको सेवन इंच का टच स्क्रीन बाय हरमन से, जिसके अंदर आप स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे अपने हिसाब से क्लॉक चेंज कर सकते हैं। इसको ऑन करना है तो यहाँ पे इसको प्रेस करेंगे, यानी टच स्क्रीन के अंदर जो बटन है तो यहाँ पे आपको मिल जाता है। मैं एक बार वॉल्यूम कम कर देता हूँ, तो यहाँ पे मिल जाता है आपको इसके अंदर करंट ट्रिप देखने के लिए, देख सकते हैं ड्राइविंग के लिए, सेफ्टी के लिए सारी चीज़ें मिलती है। इसको आप स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे क्लॉक आ जाएगी डेट के साथ में। यहाँ पे आपको टैप प्रिपेयर के लिए मिल जाता है, अभी एफएम चल रहा है तो उसके लिए देखने मिलता है। एग्जिट यहाँ पे भी देखने मिलता है, यहाँ पे एग्जिट टाइम यहाँ से ऑफ कर सकते हैं, म्यूजिक पे क्लिक करेंगे। एफएम के लिए, यूएसबी के लिए, आपको ब्लूटूथ के लिए और आईपॉड के लिए मिल जाता है। प्लस माइनस के लिए आपको टच स्क्रीन के लिए अंदर बटन दे रखा है आपको, वो भी टच मिलता है। यहाँ पे आपको म्यूट के लिए और इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेटिंग्स, म्यूट, आपको ब्राइटनेस कम ज़्यादा करनी है वो, और टैप टू कनेक्ट के लिए मिल जाता है। तो इसके अंदर आपको कनेक्टिविटी मिल जाती है, एफएम, रेडियो, ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी मिल जाती है, एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो मिल जाता है जो आपको यूएसबी से चलाना पड़ेगा। इस वेरिएंट के अंदर आपको चार स्पीकर मिल जाता है, तो ये इस प्राइस पॉइंट के अंदर अच्छी चीज़ है, ठीक है। और नीचे की साइड में यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक का यूज़ करा गया इस पैनल पे। यहाँ पे आपको मिल जाते हैं एसी के कंट्रोल, जिसके अंदर आपको मिलता है मुंह पे हवा चाहिए, पैर पे मुंह पे चाहिए, ओनली पैर पे चाहिए, डिफोगर ऑन करके मुंह पे हवा चाहिए, पैर पे हवा चाहिए, उसके लिए मिलता है। और यहाँ पे सर्कुलेशन अपने हिसाब से ऑन ऑफ के लिए मिल जाता है। तो मेन सर्कुलेशन ऑन ऑफ करना है तो उसके लिए यहाँ बटन मिल जाता है। और यहाँ वाले जो है देख सकते हैं, इस पर आपको यहाँ पे बना हुआ मिलता है कि सर्कुलेशन ऑन रहेगा कि ऑफ रहेगा यूज़ विथ करके। यहाँ पे अपने हिसाब से इसके अंदर फ़ैन की स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये बटन आपकी एसी जैसे आप ऑन करेंगे तो यहाँ पे जैसे इसको क्लिक करेंगे तो एसी आपकी ऑन हो जाएगी, और इसको ऑफ करेंगे तो खाली आपके फ़ैन की स्पीड चलेगी, एसी आपको कूल नहीं करने वाली जब तक इस बटन को आप दबाते नहीं हैं। यहाँ से इसका आप डायरेक्ट बूट एक्सेस कर सकते हैं, कुछ इस टाइप से इसको दबाएंगे तो ये आपका ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे क्लस्टर के अंदर आपको nexon बनी हुई आएगी, जिसपे देख सकते हैं अभी बूट ओपन है तो वो बना हुआ भी आता है यहाँ पे कुछ इस टाइप से। आ, यहाँ फोकस हो गया। हैजार्ड लाइट के लिए कंट्रोल यहाँ मिलता है, नीचे साइड मिलता है आपको एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्ज लगाने के लिए टाइप ए मिल जाता है यूएसबी के अंदर। यहाँ पे आपको फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है रिवर्स के साथ में। यहाँ पे आपको थ्री ड्राइविंग मोड्स मिल जाते हैं, जिसके अंदर आपको स्पोर्ट्स, इको, सिटी मिल जाता है। जैसे आप इसको करेंगे तो
Sport drive mode activated.
ऐसा कुछ आपको वॉइस कमांड के अंदर मिलता है, यहाँ पे भी आपको लिखा हुआ मिलता है और आपको यहाँ पे भी इसके अंदर क्लस्टर के अंदर गाइड करता है। हैंड ब्रेक के लिए प्लेसमेंट यहाँ मिलती है, दो कप होल्डर मिल जाते हैं, यहाँ पे पीछे सामान और रख सकते हैं, चाहे तो हाफ लीटर की बोतल भी रख सकते हैं। गियर बॉक्स पे आपको लेदर का यूज़ करा गया, तो ये अच्छी बात है। हैंड ब्रेक मैं नीचे करके और दिखा देता हूँ, तो ये प्रॉपर फिटमेंट में चल जाता है, ये अच्छा लगता है। और इसको ऊपर कर देते हैं वापस। स्टीयरिंग व्हील जो है ये ओनली टिल्ट मिलता है, इसको मैं एक बार सीधा कर देता हूँ और जैसे ही मैं चाबी को ऑफ करूँगा, देखना आप, ये गायब हो जाएगा। और जैसे आप ऑन करेंगे तो न्यू वाला टाटा का लोगो यहाँ पे डिजिटल आ जाएगा। इंफोटेनमेंट के लिए बटन्स यहाँ मिल जाते हैं। हॉर्न का साउंड सुना देता हूँ मैं आपको, तो ऐसा कुछ इसके अंदर हॉर्न का साउंड मिलता है। ये टू स्पोक आपको स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक का यूज़ करा गया छोटे से पैनल पे। तो यहाँ पे एयरबैग भी देखने मिलता है, इंफोटेनमेंट के लिए बटन मिल जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, सॉन्ग चेंज करने के लिए आपको वॉइस कमांड के साथ मिल जाता है, प्लस माइनस के लिए वॉल्यूम के लिए, म्यूट के लिए मिल जाता है। इधर मिलता है फ्रंट वाइपर कंट्रोल, इधर मिलते हैं लाइट के लिए कंट्रोल आपको हाई और लो बीम के साथ में, और आपको लाइट एडजस्टेबल के लिए भी यहीं देखने के लिए मिलता है। ओवरऑल स्टीयरिंग व्हील काफ़ी लाइट मिल जाता है। एक बार आप इंजन स्टार्ट कर लेते हैं तब यहाँ पे मिलता है आपको डिजिटल क्लस्टर। मैं एक बार आपको बंद करके वापस दिखा देता हूँ, देख सकते हैं। और अब मैं एक बार इंजन आपको स्टार्ट करके भी साउंड सुना देता हूँ। तो ये 1.2 लीटर वाला है, थ्री सिलेंडर इंजन का साउंड है। साइड मैंने मिरर भी थोड़े नीचे का रखे तो कैबिन के अंदर आवाज़ कुछ ऐसी आती है, आप सुन सकते हैं। और अभी मैंने एसी भी ऑफ कर रखा है, तो देख सकते हैं। मैं इसको कर देता हूँ बंद और इसको कर देता हूँ वापस ऑन। तो यहाँ मिलता है आपको आरपीएम के लिए, टेम्परेचर आपको यहाँ देखने मिलता है, पेट्रोल के लेवल आपको यहाँ देखने मिलते हैं, लो फ्यूल के लिए आपको वार्निंग मिल जाती है, यहाँ पे आप इंस्टेंट एवरेज क्या निकाल रहे हैं वो देखने मिलता है। यहाँ पे एक छोटी सी nexon बनी हुई आती है, आप डोर ओपन करते हैं, हुड ओपन करते हैं, या पीछे वाला आपका बूट सॉरी डिग्गी ओपन करते हैं तो वो भी यहाँ देखने मिलता है। अभी यहाँ पे डिजिटल आप स्पीड देख सकते हैं, रिफ्यूल के लिए यहाँ पे वार्निंग आ रही है, यहाँ पे एग्जैक्ट आप किलोमीटर देख सकते हैं। अभी सिटी मोड पे तो वो देखने मिलते हैं। हैंड ब्रेक लगा हुआ है तो हैंड ब्रेक की लाइट आ रही है। ये आपको बैटरी और ऑयल लीकेज का इसलिए आ रहा है क्योंकि कार अभी स्टार्ट नहीं है। तो यहाँ पे एक और चीज़ देखने मिलती है आपको, लो फ्यूल के लिए लाइट भी देखने के लिए मिलती है। अगर इसको ऑपरेट करना है तो बटन आपको यहाँ दे रखा है, जैसे आप इसको चेंज करेंगे यहाँ पे trip A trip B average के साथ में, और इसको प्रेस कर रहे तो यहाँ से ये रीसेट भी हो जाता है। और इधर वाला बटन जो है ये आपके लिए काम आता है, जैसे आपको टाइम चेंज करने के लिए कुछ इस टाइप से। तो यहाँ से आप अपना हिसाब से अपना टाइम चेंज कर सकते हैं, जो आपको क्लस्टर के अंदर चाहिए, और इधर अलग चाहिए तो वो अलग से चेंज करना पड़ेगा। अब बात करते हैं इस वेरिएंट की सेफ्टी वाइज फीचर की। तो इसके अंदर भी आपको ओवर स्पीड वार्निंग मिल जाता है जो बीप करता है 80 पे, 120 पे कार कंटिन्यू बीप करती है, तो ये प्लस पॉइंट है। और बात करें तो इसके अंदर आपको मिल जाता है पांचों पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट के लिए वार्निंग, और इसके अंदर आपको मिलते हैं ग्लोबल इनके अपने इस वेरिएंट को भी फाइव स्टार रेटिंग दे रखी है। वैसे तो आप nexon का कोई भी वेरिएंट लीजिए उसमें आपको फाइव स्टार रेटिंग ही मिलेगी। सिक्स एयरबैग देखने को मिल जाते हैं, चाइल्ड सीट अनोच पॉइंट पीछे की साइड मिलता है आपको। इसके ब्रेकिंग एंड ट्रैक्शन की बात करें तो कार के अंदर आपको एबीएस मिलता है, ईबीडी मिलता है, ब्रेक असिस्ट मिलता है, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम मिल जाता है, हिल होल्ड कंट्रोल मिल जाता है और ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम मिल जाता है। तो इस टाइप के इसके अंदर आपको सेफ्टी वाइज फीचर मिल जाते हैं इस वेरियंट के अंदर पर्टिकुलर। ओवरऑल कैबिन फ्रंट से काफ़ी नीट एंड क्लीन है। ब्लैक इंटीरियर पर्सनली मेरा सजेशन मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, ये अच्छे लगने वाले पे डिपेंड डिपेंड करता है, ठीक है। फ्रंट सीट जो है मैंने पूरी पीछे कर रखी है, तो यहाँ पे थाई सपोर्ट भी मैं आपको अच्छे से एक बार बैठ के दिखा देता हूँ। थाई सपोर्ट अच्छा खासा है, नी रूम अच्छा खासा है, हेड रूम भी डिसेंट है। मेरी हाइट फाइव इलेवन है तो मैं काफ़ी कंफर्टेबल हूँ फ्रंट के अंदर, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं इसके पीछे वाली सीट पे। तो कार के पीछे वाली सीट पे मैं आ चुका हूँ। सीट मैंने ऑल दो पीछे कर रखी है, साथ साथ रिक्लाइन भी कर रखी है, तो यहाँ पे नी रूम मुझे ठीक ठाक मिल रहा है, थाई सपोर्ट अच्छा खासा मिल रहा है, हेड रूम पीछे भी अच्छा खासा मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आराम से इस कार के अंदर बैठ के लॉन्ग ट्रिप पे आराम से जा सकता हूँ, चार सौ से पाँच सौ किलोमीटर ईजिली।
ये एडजस्टेबल मिल ही जाते हैं आपको। रियर से डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने मिलता है। यहाँ पे आप चाहें तो वन लीटर की बोतल या फ़ोन वोन रखना चाहें तो वो रख सकते हैं। काफ़ी डीप मिल जाता है यहाँ पे स्पेस, छोटा सा हम मिलता है तो आप यहाँ पे तीन जने आराम से बैठ सकते हैं। अगर मीडियम साइज़ के होंगे, ज़्यादा हेल्दी होंगे तो दो पैसेंजर और एक बच्चा आराम से बैठा सकते हैं। तीनों पैसेंजर के लिए आपको सीट बेल्ट पॉइंट देखने को मिलते हैं, तो ये अच्छी बात है। यहाँ पे आइसोफिक्स के लिए इधर देखने मिलते हैं। ये दोनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं। सीट एक साथ फोल्ड करके आप बूट के अंदर अगर ज़्यादा स्पेस चाहिए तो वो भी ले सकते हैं। ये सिक्सटी फोर्टी नहीं है, एक साथ ही फोल्ड करनी पड़ेगी। यहाँ पे ग्रैब हैंडल हुक के साथ में एडिशनल आपको उधर भी हुक मिल जाता है, इधर भी देखने मिलता है और यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल मिलता है। विंडोज़ के लिए कंट्रोल आपको यहाँ देखने मिलते हैं। यहाँ पे आप वन लीटर की बोतल ले सकते हैं, स्पीकर रिप्लेसमेंट यहाँ है, आफ्टर मार्केट या कंपनी से ट्विटर भी प्लेस करवा सकते हैं इस वेरिएंट के अंदर, वो आप पे डिपेंड करेगा। उतरने चढ़ने में ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। देख सकते हैं सीटें भी आपको इस टाइप की फैब्रिक देखने मिलती है। यहाँ वाली सीटें थोड़ी आपको ब्रॉड मिलती है, यहाँ वाली थोड़ी कम मिलती है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे थाई सपोर्ट अच्छा खासा मिल जाता है, तो आराम से चढ़ उतर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। साइड प्रोफाइल कुछ ऐसे देखने मिलती है। इस वेरिएंट की मैं वारंटी पीरियड की बात करूँ तो तीन साल की आपको वारंटी मिलती है एक लाख किलोमीटर के साथ में। इसकी रियर टेल लाइट भी मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ, तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको थोड़ा क्रॉस कटिंग होती है। ये आपको मिलती है एलईडी, बट ये आपको कनेक्टेड नहीं मिलती है। इंडिकेटर लाइट भी आपको यहाँ एलईडी देखने को मिलती है। इसके अंदर हेलोजन सेटअप के अंदर मिलती है आपको। इसके अंदर रिवर्स लाइट, दो आपको पार्किंग सेंसर मिलते हैं, हाई स्टॉप लैंप आपको यहाँ देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे आपको स्पॉइलर मिल जाता है कंपनी फिटेड ही। इसका बूट एक्सेस करना है तो नीचे की साइड में बटन दे रखा है, सॉरी इसके अंदर बटन नहीं मिलता है आपको, वो आगे से ऑपरेट करके ओपन करना पड़ेगा। और यहाँ पे नंबर प्लेट लाइट जो है ये आपको एलईडी मिल जाती है, पकड़ के यहाँ से इसको बंद कर सकते हैं। हाइड्रोलिक मिल ही जाते हैं आपको। यहाँ पे आपको इसके अंदर पार्शियल ट्री मिल जाती है, सीट एक साथ फोल्ड कर सकते हैं। और बात करें इसके अंदर बूट स्पेस की, 382 लीटर का इसके अंदर आपको बूट स्पेस मिल जाता है। इसके रियर स्पेयर व्हील की बात करें तो वो नीचे साइड में देखने मिलता है। इसके टायर प्रोफाइल की बात करें तो ये आपको सेम टायर प्रोफाइल के साथ मिलता है, one ninety five sixty R सोलह, सोलह इंच का आपको स्टील रिम मिलता है ट्यूबलेस टायर के साथ में। और पंचर किट आपको यहाँ मिल जाएगा जब आप इस कार को परचेस करेंगे, यानी इस वेरिएंट को। तो इसको करते हैं बंद। बंद होने के बाद बैक प्रोफाइल कुछ ऐसे देखने मिलती है। अब इसका इंजन भी ओपन करते हैं, यानी हुड ओपन करते हैं, फिर कार के इंजन की बात करते हैं। तो कार का हुड ओपन होने के बाद देख सकते हैं इंजन में कुछ ऐसा देखने मिलता है। ऊपर साइड में आपको इंसुलेशन मिल जाता है, तो ये आपके लिए और प्लस पॉइंट हो जाता है। इंजन की बात करें तो 1.2 लीटर वाला 3 सिलेंडर वाला इंजन है, पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन है। इंजन की बात करें तो फ्रंट व्हील ड्राइव मिल जाता है, B S six phase two वाला इंजन देख रहे हैं आप। जो पावर एंड परफॉर्मेंस की बात करें तो ये प्रोड्यूस करता है एक सौ अट्ठारह बी एच पी। टॉर्क की बात करें तो 170 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करता है। ए आर आई ने इस कार का एवरेज क्लेम करा है 17.44 किलोमीटर का। तो ईजिली आप हाईवे पे चलाएंगे तो आपको ये 18 प्लस का एवरेज दे देगी अगर आप 100 से नीचे रखते हैं तो। सिटी के अंदर वही आप हार्ड एक्सेलरेशन नहीं करते हैं और 40 टू 50 की स्पीड रखते हैं तो ये आपको 15 प्लस का भी एवरेज दे देगी। ये भी आपकी मेनली चलाने पर डिपेंड करता है, निकालने वाला इस पर अंदर 8 का भी एवरेज निकाल सकता है।
हुड को वो करते हैं बंद, फिर कार की एक्स शोरूम प्राइस की बात करते हैं। तो अब बात करते हैं कार की एक्स शोरूम प्राइस की। तो all new Tata Nexon smart plus petrol manual transmission की आपको एक्स शोरूम प्राइस मिलती है eight lakh eighty nine thousand nine hundred ninety rupees ex showroom Jaipur Rajasthan के अंदर। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को अपन यहीं एंड करते हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.